एक गांव में बालू और कीर्ति नाम के भाई बहन रहते थे। एक दिन बालू और कीर्ति अपने साथ जाल लिए नदी किनारे जा रहे थे। बीच रास्ते में बालू ने कीर्ति से कहा,
दीदी, हमें दिन भर की मेहनत के बाद भी मुश्किल से ही कुछ मछलियाँ मिल पाते हैं, पर हमारे साथ जितने भी मछुआरे वहाँ आते हैं उन्हें बहुत सारी मछलियाँ मिलती हैं। जब उन सब के जाल में इतनी सारी मछलियाँ फंसती हैं तो हमारे जाल में क्यों नहीं फंसती? बालू, हम कर भी क्या सकते हैं? वहाँ जितने भी मछुआरे आते हैं वे सभी हमसे बड़े हैं। मछलियों को पकड़ने में उनका बहुत अच्छा अनुभव भी है। हम तो सिर्फ तभी से मछलियाँ पकड़ रहे हैं ना, जब से माँ बाबूजी की सेहत खराब हो गई है। हमारे पास अनुभव की कमी है बालू। शुक्र मनाओ कि कम से कम माँ बाबूजी की दवाई लाने जितनी मछलियाँ तो हम पकड़ ही पाते हैं। मुझे तो इस बात की खुशी है कि हम उनकी दवाइयाँ ला पा रहे हैं। चलो अब ये सारी बातें नहीं सोचते, नदी किनारे जाकर मछलियाँ पकड़ते हैं।
यूं कीर्ति ने उदास हो रहे अपने भाई को प्यार से समझाया और वे दोनों नदी किनारे मछली पकड़ने निकल पड़े। उन्होंने नदी में जाल बिछाकर बहुत देर तक इंतजार किया, पर जाल में मछलियां फंसी ही नहीं। यूं शाम तक इंतजार करने पर कुछ चंद मछलियां ही उनकी जाल में फंसी। जाल से उन मछलियों को छुड़ाकर अपने साथ लाए हुए टब में भरा और गांव में उसे बेचने के लिए ले गए।
मछलियाँ ले लो मछलियाँ, ताजी ताजी मछलियाँ, आओ बहनों जल्दी से मछलियाँ ले लो। दीदी, हम जब तक यहाँ मछलियाँ बेचने आते हैं हमसे पहले वो सारे मछुआरे वो गांव वालों को मछली बेच चुके होते हैं। अब भला हमारे पास कोई मछली क्यों खरीदेगा?
तभी रजनी नाम की एक औरत उनके पास आई। कुछ देर पहले बहुत सारे मछुआरे मछली बेचने आए थे, पर मेरे बाहर निकलने तक ही वे सभी चले गए। क्या भाव के हैं मछलियाँ? कीर्ति ने मछलियों का दाम बताया और पैसे लेकर मछलियाँ उसे दे दी। फिर वे दोनों अपने घर वापस लौट रहे थे।
बालू, माँ बाबूजी की दवाइयाँ खत्म हो गई है ना, मैं जाकर दवाइयाँ लेकर आती हूँ, तुम घर चले जाओ। हम दोनों बहुत देर से घर पर नहीं है ना, ना जाने माँ बाबूजी कैसे होंगे।
ये कहते ही बालू तुरंत अपने घर गया और कीर्ति दवाई लाने के लिए निकल पड़ी। जैसे ही बालू घर पहुंचा, उनकी माँ खटिए से नीचे उतरने की कोशिश में जमीन पर गिर पड़ी। बालू तुरंत दौड़कर उसके पास गया और बड़ी मुश्किल से खटिए पर लिटाया।
माँ, हमने कितनी बार कहा है, जब तक हम दोनों लौट कर नहीं आते आपको कुछ भी नहीं करना है। यूं खटिए से उतरने की कोशिश करना। माँ, क्या ये सब जरूरी है? देखो ना अब क्या हो गया।
बेटा, यूं शय्याग्रस्त होकर भी कुछ न कुछ करने की, तुम दोनों पर से किसी तरह भार को कम करने की ओर है और कुछ नहीं। माँ बाबूजी के होते हुए भी तुम्हारे लिए ना के बराबर ही है। जहाँ हम दोनों को तुम दोनों की परवरिश करनी चाहिए, वहीं तुम दोनों को काम कर हमारा ध्यान रखना पड़ रहा है। तभी कीर्ति दवाइयाँ लेकर घर लौटी।
बाबूजी, आज ना के बराबर ही मछलियाँ पकड़ में आई हैं। उन्हें बेचकर मैं सिर्फ दवाइयाँ ही ला पाई हूँ। आज हम सभी को पानी पीकर ही सोना होगा, ठीक है?
ये कहकर खटिए पर कीर्ति ने दवाइयों का थैला रखा।
बेटा, इन दवाइयों की जरूरत क्या थी? हम जैसे नाकाम माँ बाप रहे भी तो क्या और ना रहे भी तो क्या। उन्हीं पैसों से तुम दोनों ने पेट भर खाना खा लिया होता तो हम दोनों के मन को उतनी ही शांति मिल जाती।
बाबूजी, आप ऐसी बातें करोगे तो मुझे बहुत बुरा लगेगा। आप ये सारी बातें भूल जाइए और जल्दी से दवाई खा लीजिए। कल हम दोनों पूरी कोशिश कर बहुत सारी मछलियाँ पकड़ेंगे।
रात बीत गई। अगली सुबह कीर्ति और बालू टब और जाल लेकर नदी किनारे मछली पकड़ने के लिए चले गए, पर वहां जाकर देखा तो नदी किनारे कोई भी नहीं था।
हर दिन यहाँ नदी किनारे मछुआरों की चहल पहल होती है और आज यहाँ पर इतना सन्नाटा। मुझे लगता है आज त्योहार है ना बालू, तो सभी त्योहार के कामों में व्यस्त होंगे, इसलिए कोई यहाँ पर मछली पकड़ने आया नहीं होगा। वैसे भी बालू, त्योहार तो धनवान लोगों के लिए होते हैं ना, भला हमारे नसीब में त्योहार कहाँ, चलकर मछलियाँ ही पकड़ लेते हैं।
फिर वे दोनों जाल बिछाकर मछली पकड़ने के काम में लग गए। जैसे ही बालू ने जाल बिछाई, उसमें एक जगमगाती हुई मछली पकड़ में आई। तुरंत जाल से उस मछली को छुड़ाया और उसे निहारने लगा।
बालू, इतनी जगमगाती सुनहरे रंग वाली पहले कभी नहीं देखी। मैं एक मायावी मछली हूँ, मेरे पास ढेर सारा सोना है। मैं तुम्हें सोना दे दूंगी, मुझे तुम छोड़ देना।
सुनहरी मछली ने ये कहा और अपने पेट से ढेर सारे सोने के सिक्के बाहर निकाले। कुछ ही देर में सोने के सिक्कों से दोनों टब भर गए।
मैं आशा करती हूँ कि तुम दोनों की सारी इच्छाएं इस सोने से पूरी हो जाएंगी।
ये कहकर मछली ने पानी में छलांग लगाई। बालू और कीर्ति खुशी खुशी सारा सोना लेकर अपने घर पहुंचे। घर पहुंचकर बालू और कीर्ति ने अपने माँ बाबूजी से सारी बात कही। फिर उस सोने से अच्छे अस्पताल में इलाज करवाया। इलाज के बाद कीर्ति बालू के माँ बाबूजी बिल्कुल ठीक हो गए। इस तरह उस मायावी मछली की जान बचाने के बदले में जो सोना उसने दिया था, उससे कीर्ति और बालू की जिंदगी पूरी तरह से बदल गई। एक गांव में बालू और कीर्ति नाम के भाई बहन रहते थे। उनके माँ बाबूजी के देहांत के बाद उनका ध्यान रखने वाला कोई नहीं था, इसलिए हालात के चलते गांव के सड़क के किनारे खड़े होकर वे दोनों भीख मांगा करते। कीर्ति और बालू की हालात को देखकर किसी को उन पर दया आ जाती तो कोई उन्हें एक दो रुपया या बासी खाना देकर चले जाया करता।
लोग उन्हें दान में जो भी देते वही खाकर वे दोनों अपना गुजारा करते। यूं ही दिन बीत रहे थे। एक दिन उनके गांव में एक पुलिस अफसर आया। उसने बालू और कीर्ति को भीख मांगते हुए देखा और उनके पास गया।
सर, आप देखने में बहुत ही अच्छे इंसान लगते हो। हम पर दया कीजिए सर, आज आपके नाम पर ही हम भोजन कर लेंगे। हम पर दया करो सर, जितना दान कर सको उतना दे दो ना।
अच्छा तो मैं तुम्हें दान दूं? तुम जैसों की वजह से ही गांव में चोरियां होने लगी है। दिन भर मासूम बनकर पूरे गांव भर में घूमते हो और छुपके से किसके पास क्या है, कौन सी चीज कहाँ रखी है, सब पता कर लेते हो और रात होते ही उसी की चोरी करते हो।
सर, हम ऐसे बच्चे नहीं हैं सर, हम भला ऐसा काम क्यों करेंगे सर? आप किसी एक की वजह से हम सभी को गलत नहीं समझ सकते ना। हमें कोई देता है तब भी हम खाते हैं, वरना हम भूखे ही रहते हैं, पर हमने कभी भी चोरी करने की सोची भी नहीं।
भलाई इसी में होगी कि तुम दोनों इस गांव को छोड़कर दूर चले जाओ, वरना मैं तुम दोनों के साथ क्या कर दूंगा मैं खुद नहीं जानता।
यूं उन्हें चेतावनी देकर वो अपनी जीप में वापस चला गया। अगले दिन पुलिस को पता चला कि गांव में फिर से चोरी हुई है। अपनी जीप दौड़ाकर बालू और कीर्ति के पास गया।
कल मैंने तुम पर शक किया था और आज ही तुम दोनों ने उसे यकीन में बदल दिया।
पुलिस ने बालू का हाथ पकड़कर खींचा और डंडे से मारने लगा।
सर, हमने वो चोरी नहीं की सर, हमारी बात का यकीन मानो। अगर हमने चोरी की होती तो हमें भीख मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। मत मारिए। सर, हम कह रहे हैं ना कि हमने ऐसा नहीं किया।
यूं बार बार उनके सच कहने पर भी पुलिस उनकी बात माना ही नहीं।
तुम दोनों से सच्चाई कैसे उगलवानी है मैं ये अच्छे से जानता हूँ।
हम भीख मांगते हैं इसीलिए पुलिस अफसर हम पर इतना अत्याचार कर रहे हैं ना। अगर हम दोनों कोई काम करने लगे तो हो सकता है वो हमें परेशान न करे।
हाँ बालू, लगता है तू सही कह रहा है। वैसे भी स्वतंत्रता दिवस आ रहा है ना, तो हम दोनों कहीं से पैसों का इंतजाम कर तिरंगे बेचेंगे। तब हम भीख मांगने वाले नहीं बल्कि काम करने वाले बच्चे कहलाएंगे ना। कीर्ति और बालू के पास जितने भी पैसे थे उन पैसों से उन्होंने तिरंगे और पतंग खरीदकर उसे बेचने लगे। तभी पुलिस अफसर की गाड़ी वहां आई।
तुम दोनों चाहे जितना भी नेक बनने की कोशिश कर लो, पर जमींदार के घर में चुराए हुए पैसे तुम्हारे पास ही है, मैं अच्छे से जानता हूँ। चुपचाप चोरी का सारा सामान वापस कर दो।
ये कहकर पुलिस डंडे से फिर से उन दोनों को मारने लगा। इतने में चेहरे पर नकाब लगाए एक आदमी पीछे खड़ा पुलिस को देखकर छुप छुप कर जा रहा था। जैसे ही पुलिस की नजर उस पर पड़ी, वो और भी तेजी से भागने लगा। पुलिस ने उसे भागते हुए देखकर तेजी बढ़ाई और उसकी ओर दौड़ने लगा। पर उस चोर ने अपने पास रही एक डंडे से पुलिस के सर पर जोर से वार किया और वहां से रफू चक्कर हो गया।
बालू और कीर्ति दौड़कर उसके पास गए और तुरंत उन्हें अस्पताल ले गए। कुछ समय बाद पुलिस को होश आया। लगता है किसी ने आपके सर पर बहुत ही जोर से मारा है। ये तो अच्छा हुआ कि बच्चे सही समय पर आपको अस्पताल ले आए, वरना आपकी जान खतरे में हो सकती थी।
क्या आप सच कह रही हैं? मैं अब तक बच्चों को गलत समझता रहा और मैंने उन्हें बहुत सताया है।
वो बेड से उतरकर उन दोनों बच्चों से मिलने गया।
मैंने आज तक तुम पर बहुत अत्याचार किए। मैंने सच जानने की कोशिश भी नहीं की और हमेशा तुम्हें ही दोषी समझा। पर तुमने उन सारी बातों को भुलाकर मेरी जान खतरे में है ये देखकर मेरी जान बचाने के लिए अस्पताल पहुंचाया। आज के बाद तुम्हें भीख मांगने की जरूरत ना पड़े, मैं ऐसा कुछ करूंगा।
जहाँ पर कीर्ति और बालू भीख मांगा करते थे, वहीं पर उन्हें एक ठेला लगा कर दिया। उस दिन से पुलिस अफसर बालू और कीर्ति के साथ बहुत ही अच्छे से रहने लगे। कुछ दिनों बाद पुलिस अफसर शॉप पर आए और कहा,
बालू, कीर्ति, कल ही से मैं ड्यूटी ज्वाइन भी कर रहा हूँ। गांव वालों के मेहनत की कमाई को जो हर दिन चोर चुरा कर ले जाता है, मैं उसका पता लगा कर ही छोड़ूंगा।
ये कहकर पुलिस वहाँ से चला गया।
दीदी, हम कई बार अपमानित हुए, कई बार बेवजह डांट भी लगाई, पर हमने आज तक किसी को उल्टा जवाब नहीं दिया, किसी के बारे में बुरा नहीं सोचा। आज अपनी अच्छाई की वजह से ही हम इस जगह हैं दीदी। जो कल तक अपने साथ बड़ी बेरहमी से पेश आते थे, आज वही पुलिस अंकल भी हमसे प्यार से बात करते हैं। इसलिए आज हम दोनों प्रण लेते हैं कि भले ही जिंदगी में जो भी हो जाए, हम अपनी अच्छाई और भलाई को नहीं छोड़ेंगे।
यूं दीदी ने जब हाथ बढ़ाकर कहा तो बालू ने भी अपना हाथ उसके हाथ पर रखकर दीदी से वादा किया। इस तरह बालू और कीर्ति ईमानदारी से अपना व्यापार चलाकर सुखी जीवन जी रहे थे।